नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Astrotak पे। दोस्तों, मैं हूं श्रुति द्विवेदी और आज मैं बात करूंगी वास्तु के हिसाब से घर में क्या कुछ रखना चाहिए। लेकिन इनमें बहुत सी चीज़ें आ जाती हैं। आज केवल बात करूंगी मैं गजराज के बारे में। जी हाँ, हाथी के बारे में। हाँ, हाथी जो कि गजानन गणपति के प्रतीक होते हैं, वही लक्ष्मी जी के वाहन होते हैं। ऐसे कैसे घर में हाथी रखा जाए जिससे कि आपके घर में पीड़ाएं खत्म हो, बाधाएं खत्म हो। तो चलिए जान लेते हैं हाथी के ऐसे कौन से चित्र हैं, कैसा हाथी रखा जाए। सबसे पहले अपने बेडरूम में पीतल का हाथी रखें या हाथी की बड़ी तस्वीर लगाने से हस्बैंड वाइफ में अगर कोई डिस्प्यूट चल रहा हो तो वो दूर होने लग जाता है। पीतल का हाथी लिविंग रूम में भी रखना बहुत शुभ होता है। ये शांति और समृद्धि का कारक है। इसी के साथ ये जीवन के हर क्षेत्र में सफलता दिलाता है। यदि मैं बात करूं जेब में ठोस चांदी का हाथी रखना चाहिए क्योंकि ये बहुत शुभता लाता है। ये क्या करता है, पंचम भाव या बारहवें भाव में बैठे हुए राहु के दोषों को खत्म करता है। इससे क्या होता है, संतान सुख की प्राप्ति होती है, मेंटल स्ट्रेस जिनको होता है, तनाव की प्रॉब्लम होती है, वो दूर होती है। चांदी से बने हाथी को आप उत्तर की दिशा में रखें तो ये वास्तु के हिसाब से बेहद शुभ होता है। ये ऐश्वर्य का प्रतीक माना जाता है। फेंगशुई के अनुसार अगर मैं बात करूं तो हाथी की एक तस्वीर या मूर्ति घर में रखने से पॉजिटिव एनर्जी तो आती ही है, साथ ही साथ धन प्राप्ति भी बढ़ती है। जी हाँ, ऐश्वर्य लक्ष्मी का प्रतीक होता है। जिस हाथी की तस्वीर या मूर्ति में उसकी सूंड जो है वो झुकी है, उसे लिविंग एरिया में लगाना चाहिए, यानी कि थोड़ी सी सूंड झुकी हो, और इससे घर में सुख शांति बढ़ती है। और यदि हाथी की सूंड ऊपर हो तो उसे तरक्की होती है, धन और संपत्ति बढ़ती है। तो ये छोटा सा उपाय है, आप भी अपना के देखिएगा। लेती हूँ आपसे विदा, ऐसी ही खास बातें लेकर आऊँगी मैं श्रुति द्विवेदी, केवल Astrotak पे। नमस्कार।